Hello friends, cook with taste channel में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बनाएँगे इंस्टेंट टेस्टी सांभर। यह सांभर बहुत ही कम समय में रेडी हो जाता है और बहुत ही टेस्टी बनता है। यह एक वन पोट रेसिपी है। इसे बनाने के लिए ज़्यादा बर्तन करने की भी ज़रूरत नहीं है। तो आइए सांभर बनाना शुरू करते हैं। कुकर में हम दो बड़े चम्मच देसी घी डालेंगे। घी हमारा जैसे ही मेल्ट हो जाए, हम इसमें एक दो पिंच हींग डाल देंगे। आधा छोटा चम्मच सरसों डाल देंगे। आधा छोटा चम्मच हम इसमें जीरा डाल देंगे। सरसों और जीरे को अच्छे से चटकने देंगे। कड़ी पत्ता डाल देंगे। कड़ी पत्ता डालने से सांभर में टेस्ट कई गुना बढ़ जाता है। एक साबुत लाल मिर्च डाल देंगे और लंबे कटे हुए प्याज डाल देंगे। कुछ सेकंड के लिए हम प्याज को भून लेंगे। जैसे ही प्याज हमारे हल्के से सॉफ्ट होने लगे, हम इसमें बाकी की वेजिटेबल्स डालेंगे। ये मैंने घिया, पेठा, गाजर, बीन्स और एक छोटे बैंगन को कट किया हुआ है। सब्जियाँ काटते समय इन्हें पानी में रखें। अब मैंने सारा पानी निकाल दिया है। प्याज के साथ हम सब्जियों को भी डाल देंगे और इन्हें भी भून लेंगे। तीन से चार मिनट के लिए सब्जियों को ऐसे ही भून लें। थोड़ा सा हम मेथी दाना डाल देते हैं। मेथी दाना डालना मैं भूल गई थी। जब हमने जीरा और सरसों डालनी है, तभी हमने मेथी दाना डालना है। मेथी दाना डालने से सांभर में टेस्ट कई गुना बढ़ जाता है। तीन से चार मिनट के लिए सब्जी को हम ऐसे ही भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें मसाले डालेंगे। स्वादानुसार नमक डाल देंगे। एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। एक छोटा चम्मच लाल देगी मिर्च पाउडर डाल देंगे। लाल देगी मिर्च डालने से सांभर में कलर बढ़िया आता है। एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे और दो छोटे चम्मच हम इसमें सांभर मसाला डाल देंगे। सांभर मसाला आप किसी भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। और मिक्स कर देंगे। मसाले डालने से पहले गैस की फ्लेम को लो कर लें ताकि मसाले हमारे जले नहीं। सब्जियाँ हमारी अच्छे से भुन गई हैं। अब हम इसमें दाल डालेंगे। ये मैंने एक बाउल अरहर की दाल को आधा घंटा पहले भिगो दिया था। दाल को भी सब्जियों के साथ हम मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें चार बाउल पानी डालेंगे। मिक्स कर देंगे। अब हम कुकर को बंद कर देंगे और इसमें तीन विसल लगा लेंगे। इसके बाद हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और कुकर को ठंडा होने देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको कुकर खोल के दिखाती हूँ। कुकर हमारा ठंडा हो गया है।
मिक्स कर देंगे। अब सांभर में खट्टापन देने के लिए हम इसमें इमली का पानी डालेंगे। आधा घंटा पहले ये मैंने इमली को भिगो दिया था और इसका पानी निकाल लिया है। इमली की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। अपने सांभर को पतला करने के लिए, इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए हम इसमें पानी डाल देंगे, क्योंकि सांभर पतला ही अच्छा लगता है। जितना पतला आपने सांभर खाना है उस हिसाब से इसमें पानी डाल सकते हैं। अब 10 से 15 मिनट के लिए हाई फ्लेम पर हम इसे बॉईल होने देंगे। यह सांभर बहुत ही कम समय में रेडी हो जाता है फ्रेंड्स, और ज़्यादा तामझाम करने की ज़रूरत नहीं है। यह एक वन पोट रेसिपी है। जब भी आपके बच्चे इडली सांभर या चावल सांभर की डिमांड करें, आप इस तरह से 15 मिनट में सांभर रेडी कर सकते हैं। अब हम इसमें टेस्ट कर लेंगे। मुझे नमक कम लग रहा था, इसीलिए मैंने डाल दिया है। गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना बढ़िया टेस्टी सांभर हमारा बनकर रेडी है। ये बाद में गाढ़ा भी हो जाता है। मैं आपको डालकर दिखाती हूँ। ये देखिए सांभर की कंसिस्टेंसी, कितना बढ़िया सांभर हमारा बनकर रेडी हुआ है। आप इसे इडली के साथ, बॉइल्ड राइस के साथ सर्व कर सकते हैं। मैंने इसे इडली के साथ सर्व किया है। इडली की रेसिपी आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। हाँ तो फ्रेंड्स, Instant sambar की रेसिपी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के बीच ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। फिर मिलेंगे एक ऐसी रेसिपी के साथ। Thanks for watching, good bye. आप हमारी ये रेसिपीज़ भी ट्राई कर सकते हैं।